हेलो फैमिली, वापस आ चुके हैं हम लोग the return of devil के एक और न्यू एपिसोड के साथ। तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में मुझे बताना कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा। तो लास्ट एपिसोड में हम लोग देखा था कि यू उसको एक जोरदार पंच मारता है जिससे कि वो नीचे जाके धड़ाम से गिरता है। फाइनली दिखाते हैं उसके मुंह से भी खून निकल रहा होता है और वो काफ़ी ज़्यादा जख्मी हो जाता है। बोलता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा कैसे हो सकता है, मैंने दो अपोस्टल की पावर को कंबाइन किया, मैं इस पूरे के पूरे वर्ल्ड का सबसे पावरफुल बंदा हूँ, फिर ये मुझे कैसे हरा सकता है। वहाँ पर दिखाता है यू जो होता है नीचे अभी भी खड़ा होता है और अपने पावर को अभी और ज़्यादा रिलीज कर रहा होता है। वो उसकी तरफ देखता है और खांसते हुए बोलता है कि तुम्हें लगता है कि तुम मुझे इतनी आसानी से हरा दोगे? नहीं, ये सब इतनी आसानी से ख़त्म नहीं होगा। मेरे पास अभी भी ये वर्ल्ड है जिसको मैं पूरी तरह कंट्रोल करता हूँ। साथ ही वहाँ पे वो अपने वर्ल्ड को कंट्रोल करना स्टार्ट कर देता है और वहाँ पे दिखाता है वो बहुत ज़्यादा एनर्जी को रिलीज़ कर रहा होता है और अपनी पावर को भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है। और बोलता है कि ठीक है, तुम मेरे दुश्मन हो, यानी कि मेरे इस वर्ल्ड के भी दुश्मन हो, तो देखो अभी मैं अपनी इस वर्ल्ड की मदद से तुम्हें क्या करता हूँ। साथ ही वहाँ पे दिखाते हैं वो जो वर्ल्ड होता है उसके अंदर यू होता है, मतलब वो जो छोटा सा गेट है तो वो उसका वर्ल्ड होता है, तो उसके अंदर यू होता है और ये पूरे वर्ल्ड को ही अपने कंट्रोल कर रहा होता है, मतलब अपने अल्टीमेट फॉर्म में चला जाता है। और बोलता है कि अब मैं ही वर्ल्ड हूँ, ये वर्ल्ड कुछ नहीं, अब मैं ही ये वर्ल्ड हूँ। ये बोलता है कि अच्छा, मतलब तुम्हारा जो सोर्स है पावर का वो इस वर्ल्ड से जुड़ा हुआ है। वो बोलता है, राजा बोलता है कि चलो ठीक है, मैं तुम्हें दिखाता हूँ इस वर्ल्ड की पावर क्या होती है। साथ ही वो अपने हाथ को आगे करते हुए एनर्जी को रिलीज़ करता है। तो दिखाता है यू जहाँ पे होता है जिस वर्ल्ड में, वहाँ पे से बहुत सारे कांटे निकलते हैं, मतलब धरती के टुकड़े निकलते हैं और यू के ऊपर अटैक कर देते हैं और यू को जकड़ना स्टार्ट कर देते हैं। रेजल हंसते हुए बोलता है कि अब तुम मुझे बताओ, अब तुम यहाँ पे कितने देर तक टिकने वाले हो? मैं इस वर्ल्ड को इतनी देर तक कंप्रेस करते रहूँगा जब तक कि तुम यहाँ पे हिलना बंद ना कर दो या फिर तुम्हारे सांस अटक ना जाए और तुम मर ना जाओ। भले ही इन सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम कितने ज़्यादा फास्ट हो या क्या कर सकते हो, तुम मेरे इस प्रिजन से नहीं निकल सकते, अब तुम कहीं भी नहीं भाग सकते। और वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है जैसे कि उसने यू को हरा दिया। यू बोलता है कि तुम जैसे इमॉर्टल जो कि इस पावर यानी अपोस्टल के पावर को हैंडल करना चाहते हो, तुम्हारे सब बेवकूफ़ के लिए मेरे पास शब्द नहीं है, लेकिन फिर भी तुम इतने देर तक टिके रही है तो काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन मैं तुम्हें बता दूं कि तुम इस तरह के पावर को ज़्यादा देर कंट्रोल नहीं कर सकते। साथ ही यू के हाथ में दिखाते एक अजीब सा पावर क्रिस्टल आ जाता है। साथ ही वो बताता है कि जैसे तुमने अपनी इस वर्ल्ड को खुद में कंबाइन किया यानी फिर इतनी ज़्यादा पावर को यूज करना स्टार्ट कर दिया, मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया तुमसे ये कंट्रोल छीनना, इस वर्ल्ड का कंट्रोल छीनना। मतलब कि वो वर्ल्ड का कोर कह सकते हो जो कि रेजल ने बनाया हुआ होता है। उस कोर को देखते हुए वो मॉन्स्टर काफ़ी ज़्यादा डर जाता है, बोलता है क्या ऐसा नहीं सोचता, ये तो इम्पॉसिबल है। साथ ही वहाँ पे दिखाते हैं जब अभी तक वो यू था उसके वर्ल्ड में था, लेकिन अब वो जो रेजल होता है वो यू के वर्ल्ड में चला जाता है और उस वर्ल्ड को यू ने हाथ में उठाया हुआ होता है। वो बोलता है कि तुम मुझसे झूठ बोल रही हो, ये मेरा वर्ल्ड है, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो। वो अभी भी चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था कि भले ही तुम अगर कोई अपोस्टल भी यहाँ पे क्यों ना आ जाए, वो इतनी आसानी से मुझसे मेरा वर्ल्ड नहीं छीन सकता, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो। और साथ ही वो अपने वर्ल्ड का मतलब कि समझ सकते हैं जैसे उसके हाथ में उसका वर्ल्ड है तो उसके अंदर यू है, और यू के हाथ में इसका वर्ल्ड है तो उसके अंदर ये रेजल होता है, मतलब कि मिरर डायमेंशन कह सकते हैं। तो वहाँ पे वो बोलता है कि नर्क में जाओ, गो टू हेल, और अपनी एनर्जी को रिलीज़ करते हुए यू पे अटैक करना स्टार्ट कर देता है और साथ ही यू को लपेटना स्टार्ट कर देता है। अब लेकिन तभी देखते हैं कि यू जो होता है उसके सारे अटैक को अवॉइड कर देता है, टॉच कर लेता है। तो बोलता है कि तुम मेरे अटैक को अवॉइड कैसे कर सकते हो? यू बोलता है कि मैंने इन सबको अवॉइड नहीं किया, ये तुम्हारा अटैक था जिसने मुझे अवॉइड किया, क्योंकि मैंने तुमसे कहा ना कि तुम्हारा वर्ल्ड का जो कंट्रोल है फाइनली मेरे हाथ में आ चुका है। तुमने इस इतने सारे घोस्ट अप्रेंटिस को बनाया, एक अपोस्टोलिक पावर को यूज करने की कोशिश की, और तुम काफ़ी बड़े गद्दार हो और काफ़ी बड़े गुनहगार हो, तो तुम्हें यहाँ जिंदा रहने का कोई हक नहीं है। चलो ठीक है, इन सबको मैं तुम्हारे एक छोटे से वर्ल्ड के साथ ख़त्म करता हूँ। साथ ही यूज होता है अपनी पावर को उस छोटे से वर्ल्ड पे रिलीज़ करना स्टार्ट कर देता है, जिससे कि वो जो वर्ल्ड होता है उसमें दरार पड़ना स्टार्ट हो जाता है। ये देख के रेजर बोलता है नहीं नहीं ऐसा मत करो प्लीज़, ऐसा मत करो। लेकिन यू अपने एक स्पेशल पावर जिसका नाम इन्फिनाइट प्रीफेंस फर्स्ट मोमेंट होता है उसको यूज करता है और एक मंत्र पड़ता है the remnant of the glowing star that cover the sky, और उसके साथ ही वो जो क्रिस्टल होता है वो फूटना स्टार्ट हो जाता है। और वहाँ पे दिखाते हैं फाइनली वो क्रिस्टल पूरी तरह टुकड़ी टुकड़ी चुन्नी चुन्नी होने स्टार्ट हो जाता है। रेजल भी उस वर्ल्ड से जुड़ा हुआ होता है, इसलिए रेजल के चेहरे से भी कट पड़ जाते हैं, यानी उस वो भी तबाह होना स्टार्ट हो जाता है। साथ ही एक जोरदार ब्लास्ट के साथ वहाँ पे सब कुछ तबाह हो जाता है और यू फिर उस फाइनली वर्ल्ड से निकल जाता है। और फाइनली रेजल को दिखाते हैं, रेजल जो होता है काफ़ी ज़्यादा जख्मी हो जाता है, उसके मुंह से भी खून निकल रहे होते हैं, उसका थर्ड आई भी खत्म हो जाता है और जो कैपेसिस की पावर को यूज कर रहा होता है और ओल्मा की वो भी खत्म हो जाता है। यू उसके सामने आता है और फिर वहाँ पर दिखाते हैं उस जो ब्लास्ट हुआ होता है जो कि उसका वर्ल्ड खत्म हो जाता है, उसकी वजह से जो उसने छोटा सा वर्ल्ड बनाया होता है उस टावर के ऊपर वो वर्ल्ड कंप्रेस हो जाता है और ख़त्म होने के बाद दिखाते हैं लैन और एल्सिया उस वर्ल्ड से बाहर निकल जाते हैं। एल्सिया लैन से पूछती है लैन क्या तुम ठीक हो? वो बोलते हैं हाँ मैं ठीक हूँ। फाइनली you को दिखाते हैं, यू वापस से उस टावर पे आ जाता है, रेजल को लेके आ जाता है। रेजल बोलता है क्यों, आखिर ऐसा क्यों हुआ, मेरे पास एक इनविंसिबल पावर था, फिर ऐसा क्यों हुआ कि मैं तुमसे हार गया? यू बताता है कि तुम एक इंसान हो और इंसान से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई इंसान हो या फिर जानवर हो, कोई भी ऐसे पावर को यूज करके ज़्यादा देर तक सर्वाइव नहीं कर सकता। एक अपोस्टल की पावर को यूज करके ज़्यादा देर सर्वाइव नहीं कर सकता। हर एक अपोस्टल जो होता है उसका एक अल्टीमेट फॉर्म होता है, अल्टीमेट पावर होता है, जिसको कोई भी कॉपी नहीं कर सकता या फिर वो चाहे तो किसी को नहीं दे सकता। और चूँकि हिस्ट्री में तुम पहले ऐसे बंदे नहीं हो जिसने ऐसा ट्राई किया कि वो अपोस्टल के पावर को अपने हाथ में ले यूज करे, ऐसे बहुत सारे अनगिनत लोग आए हैं जो कि ऐसा करना चाहते थे, लेकिन उन सब का अंजाम वही हुआ जो कि आज तुम्हारा होने वाला है। और इसलिए मैं तुम्हें बता दूं कि उन सब ने तो बस एक अपोस्टल की पावर को एब्जॉर्ब करना चाहा या फिर यूज करना चाहा, तुमने दो अपोस्टल की पावर को फ्यूज करके यूज करना चाहा तो तुम्हारा अंजाम क्या ही होगा। चलो ठीक है, वैसे मरने वाले तो मैं तुम्हें एक चीज़ बता दूं कि जब पावर ऑफ the origin एक ऐसे क्रिटिकल पॉइंट पे पहुंच जाता है जहां के बाद आप कुछ नहीं कर सकते, तो आपका जो फिजिकल बॉडी वो कोलैप्स हो जाता है, सोल जो एनिहिलेट हो जाता है, और इन सब का प्राइस ये होता है कि आप मर सकोगे। इस सब में एक अपोस्टल भी नहीं बच सकता। अगर एक अपोस्टल भी चाहेगा कि दो अपोस्टल की पावर को मिला के वो यूज करे तो वो भी ऐसा नहीं कर सकता। इसलिए अगर मैं तुम्हें छोड़ भी देता, तुम्हारे खिलाफ कोई एक्शन नहीं भी लेता, तो तुम ज़्यादा देर यहाँ ज़िंदा नहीं रहते, तुम मर जाते। रेजर बोलता है मेरा सपना मेरा सपना जो पूरे पूरे वर्ल्ड को कंक्वर करने का था वो तो सपना ही रहेगा। और साथ ही दिखाते उसका बॉडी वहाँ से उड़ना स्टार्ट हो जाता है धूल बन के। यूँ बोलता है कि अब मैं कुछ भी नहीं कर सकता। साथ ही वहाँ पे दिखाते हैं रेजल की पूरी बॉडी वहाँ से डिसइंटीग्रेट हो जाती, तबाह हो जाती। फिर वहाँ पे एलिसा आ जाती, मतलब कि जो लैन और एलिसा आ जाती है। एलिसा you से बोलती कि ब्रदर you आखिर क्या हुआ, आपका कलर जो है हेयर का कलर वो चेंज कैसे हो गया? यू बोलता है कि वेल तुम ऐसा कह सकते हो कि ये मेरा दूसरा फॉर्म है, क्योंकि मुझे अब थोड़ी देर पहले उस इडियट से फाइट करना पड़ रहा था, इसलिए मैंने अपना फॉर्म चेंज कर दिया था। लेकिन चलो ठीक है, तुम लैन को यहाँ से लो और यहाँ से चले जाओ और सीधा सीधा रॉयल पहले जाना। ड्रेलल जो है अपनी आर्मी को लेकर वहाँ पे जा रहा होगा और उस घोस्ट अप्रेंटिस, सारे घोस्ट अप्रेंटिस को रोकने की कोशिश कर रहा होगा, इसलिए मुझे लगता है वो सेफ जगह होगा। वो बोलती है, एल्सा बोलती है कि आप क्या करने वाले हो यू? बताता है कि मैंने इस रेजल को हरा दिया, मुझे इस डिवाइस को डिस्ट्रॉय करके लिंडा को बचाना होगा और यहाँ पे हो सकता है बहुत सारे जो एनर्जी डिफ्यूज़न हो सकता है, इसलिए तुम्हारे लिए अच्छा यही होगा कि तुम दोनों यहाँ से चले जाओ। फिर वहाँ पे जो लिंडा होती है बता दी ठीक है मैं आपकी बात समझ गई, अगर हम लोग यहाँ रहेंगे तो बस आपके काम और ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए हम लोग यहाँ से चले जाएंगे, आप थोड़ा सा सावधान रहना। ये बोलता है ठीक है तुम लोग भी सावधान रहना। फिर वो दोनों चौथे वहाँ से चले जाते हैं और यू जो उस डिवाइस के पास चला जाता है, बोलता है चलो अब अगला काम मुझे ये करना है कि ये बोलता है कि ये क्रिस्टल जो इसको एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है और ये जिस चीज़ को डिवाइस को एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है वो अगल बगल ही होना चाहिए, और अगर वो हम लोग के ऊपर नहीं है, मतलब वो छत पे होता है तो उसके ऊपर तो कुछ होने वाला है नहीं, तो वो नीचे होगा। इसलिए साथ ही वो अपना पंच बनाता है और एनर्जी को रिलीज़ करते हुए एक जोरदार पंच नीचे फर्श पे मारता है, जिससे कि फर्श को तोड़ के वो उसके अंदर चला जाता है। वो अंदर जाता है तो वहाँ पे एक डिवाइस होता है, बोलता है कि फाइनली मैंने इसे ढूंढ लिया। वहाँ पे दिखाते वही डिवाइस होता है जो कि उसने टॉम के अंदर देखा हुआ होता है, जहाँ पे जेनी को उसने बचाया हुआ होता है। ये बोलता है कि सबसे पहली बात मुझे यहाँ पे इस डिवाइस को डिस्ट्रॉय करना होगा, उसके बाद लिंडा का जो सील है वो टूट जाएगा और वो बच जाएगी। इसकी मदद से जो मेरा यहाँ पे वॉर होने वाला था ह्यूमन और डीमन के बीच में, क्योंकि एक डीमन आर्मी बनाता है और ह्यूमन के बीच में फाइट होता है, उसको मैं रोक सकता हूँ, जिसकी मदद से मैंने उस जो लेडी के साथ उस अंडरग्राउंड में लैबनेथ में प्रॉमिस किया था वो प्रॉमिस भी पूरा कर दूंगा कि अब कोई भी ह्यूमन और जो डीमन है घोस्ट अप्रेंटिस उन सबके बीच वॉर नहीं होगा। ये सब जो है आज फाइनली ख़त्म हो जाएगा। साथ ही वो अपनी उंगली पे अपनी एनर्जी को रिलीज़ करता है और वहाँ पे उस कास्टल के पास का सीन दिखाते हैं, वो उस डिवाइस को तबाह कर देता है, जिससे कि उस कास्टल के ऊपर जो एनर्जी रिलीज हो रही होती है उस क्रिस्टल की वजह से वो डिसअपियर हो जाता है। उस एनर्जी के डिसअपियर होने के बाद वो जो कास्टल होता है वो उसके अंदर दरारें पड़ना स्टार्ट हो जाता है, एक जोरदार ब्लास्ट, एनर्जी ब्लास्ट होता है। वो एनर्जी ब्लास्ट इतना जोरदार होता है कि पूरे के पूरे किंज किंगडम में फैल जाता है, क्योंकि किंज किंगडम के ऊपर एक मैजिकल सर्कल बना हुआ होता है। वो मैजिकल सर्कल फाइनली डिसअपियर होना स्टार्ट हो जाता है। वहाँ पे जहाँ पे दिखाते हैं घोस्ट अप्रेंटिस और ह्यूमन फाइट कर रहे होते हैं, वो सारे सारे इन सब जो एनर्जी रिलीज होता है, एनर्जी मैजिक सर्कल हटने का, उसके चपेट में आते हैं और सारे जो घोस्ट अप्रेंटिस होते हैं वापस ह्यूमन फॉर्म में आ जाते हैं। ये देख के जितने भी बंदे होते हैं सब काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि फाइनली सब कुछ वापस हो गया। वो लोग बोलते हैं कि यहाँ पे देखो घोस्ट अप्रेंटिस जो है वापस ह्यूमन फॉर्म में बदल रहे हैं, वाह घोस्ट अप्रेंटिस खत्म हो गया और वो लोग ह्यूमन फॉर्म में बदल गए, हम लोग ये फाइट जीत चुके हैं। जो जेनी होती है ड्रेलर के पास आती है, ड्रेलर बोलता है कि हाँ मुझे लगता है ब्रदर you जो मिस्टर you finally successful हो गए, उन्होंने इस रेजल को रोक दिया। बोलता है कि ये क्राइसिस जो है फाइनली सॉल्व हो चुका है और हम लोग जीत चुके हैं। वो लोग बोलते हैं हाँ हम लोग जीत चुके हैं, हम लोग जीत चुके हैं, प्रिंस रेजल की जय हो, प्रिंस रेजल की जय हो, और वो लोग जयकारा नयकारा लगाना स्टार्ट कर देते हैं। वहाँ पे मिसकीर को दिखाते हैं, मिसकीर बताती है, मतलब बोल रही होती है कि घोस्ट अप्रेंटिस का जो ट्रांसफॉर्मेशन जो था मिशन मैजिक वो फाइनली ख़त्म हो चुका है, क्या ये सब तुमने किया ही हो? अगर ये तुमने किया तो ये तो काफ़ी अच्छी बात है। और इसी के साथ ये एपिसोड जो होता है यहीं पे कंप्लीट हो जाता है। तो अगर आप लोग को एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और रीच डाउन है चैनल का तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, stay happy, spread love.